हेलो दोस्तों, onlinestudypoint में आपका स्वागत है। और हमारी जो हिस्ट्री की सीरीज़ है जिसमें हम टॉप थर्टी क्वेश्चंस डिस्कस कर रहे थे जो कि प्रीवियसली आपके एग्जाम्स में पूछे गए हैं और आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। सो ये जो है हमारा पार्ट फोर्टीन होने वाला है। सो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा एंड इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और शेयर करें। साथ ही साथ अगर हम देखें सो यहाँ एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है आपके लिए। अनअकैडमी ने जो है एसएससी चैम्पियंस लीग में जो कि फ्री mock test होने वाले हैं एसएससी के लिए, ठीक है, जो कि ट्वेंटी थर्ड, ट्वेंटी फोर्थ और थर्टीएथ को ये होंगे, जिसमें जो फाइव टॉप रैंकर्स होंगे उनको जो है एक्साइटिंग प्राइस जो है दिए जाएंगे। तो अगर आपने अभी तक एनरोल नहीं किया है तो जल्दी से जाके आप एनरोल कर लीजिए। साथ ही साथ हम बात करें कि इसमें क्या-क्या होने वाला है तो ये this is majorly focused on the SSC, ठीक है। टाइमिंग हम देख लें इसकी। सो टाइमिंग क्या होने वाली है ये आप देख सकते हैं, eight P M to eight thirty, eight P M to eight thirty and eight P M to nine P M, ठीक है। सो देर मत कीजिए, जल्दी से जाके एनरोल कीजिए। जिसमें टॉप हम बात करें टोटल जो होने वाले हैं फिफ्टी क्वेश्चन होने वाले हैं जो ट्वेंटी थर्ड और ट्वेंटी फोर्थ में। इसके बाद जो थर्टीएथ को है उसमें हंड्रेड क्वेश्चन होने वाले हैं और सभी में जो है क्या होने वाली है, नेगेटिव मार्किंग होगी इनकरेक्ट आंसर्स के लिए, ठीक है। फर्स्ट टेस्ट में जो है रीजनिंग और जनरल अवेयरनेस, सेकंड में क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड एंड इंग्लिश, और जो फोर्थ जो थर्ड होने वाला है उसमें quantitative aptitude, reasoning, English and general awareness, okay. So अगर हम बात करें कि ये जो mock test है वो फ्री हैं और सभी जो स्टूडेंट्स हैं उनमें से जो टॉप फाइव रैंकर्स होंगे उनको जो है अमेजन वाउचर्स मिलने वाले हैं। ये आप प्राइस देख सकते हैं अमेजन वाउचर्स की। सो देर मत कीजिए, जल्दी से जाकर अनअकैडमी पे एनरोल कीजिए। बात करें अगर आपने अभी तक हमारा मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं किया है तो जल्दी से इसको डाउनलोड कर लीजिए। डेली के फ्री पीडीएफ्स, ऑडियोज़, क्विजेस सभी कुछ आपको यहाँ पर एकदम फ्री में मिल जाएगा। साथ ही साथ जो करंट अफेयर्स की पीडीएफ है सिक्स हंड्रेड वन लाइनर्स की January To October सिर्फ और सिर्फ ट्वेंटी रुपीज़ में, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, तो जिस किसी ने भी परचेस नहीं की है जाकर के आप परचेस कर सकते हैं। हम देखेंगे हमारा पहला क्वेश्चन, नाइनटीन ज़ीरो सिक्स में मुस्लिम लीग की स्थापना कहाँ हुई थी? सो मुस्लिम लीग को हम पहले भी हिस्ट्री में जब भी मैंने आपको पढ़ाया है कई बार डिस्कस कर चुके हैं, कहाँ हुई थी? ढाका यानी कि बांग्लादेश में। सो यहाँ से हमारे तीन फैक्ट्स क्लियर होते हैं, कब हुई थी? नाइनटीन ज़ीरो सिक्स में हुई थी। सिटी अगर पूछे तो ढाका में हुई थी, और अगर कंट्री पूछी जाए तो कहाँ हुई थी? बांग्लादेश में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, मुस्लिम लीग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो मुस्लिम लीग के जो प्रथम अध्यक्ष थे वो कौन थे? आगा खां थे, ठीक है। प्रीवियस जो हिस्ट्री का हम बात करें, जो वीडियो था उसमें मैंने बताया था कि इसका फाउंडेशन नाइनटीन ज़ीरो सिक्स में हुआ था, जो फाइन फाउंडिंग मेंबर्स थे उनके बारे में।
नेक्स्ट देखेंगे 1907 में मुस्लिम लीग का वार्षिक अधिवेशन कहाँ हुआ था? तो मुस्लिम लीग का जो वार्षिक अधिवेशन हुआ था फाउंडिंग ईयर के जस्ट वन ईयर आफ्टर, तो ये हुआ था कराची में, ठीक है। कहाँ पर हुआ था? कराची में। फाउंड कब हुई थी? 1906 में। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे 1906 में मिंटो से शिमला में मिले मुसलमानों के शिष्टमंडल ने क्या प्रार्थना की थी? तो इन्होंने, हम बात करें मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचक वर्ग के लिए प्रार्थना की थी, जो कि हम आगे देखेंगे 1909 में जो है ये चीज़ होती भी है। 1908 में अखिल भारतीय मुस्लिम लीग की एक लंदन शाखा की स्थापना जो है हुई थी, तो ये किसकी अध्यक्षता में हुई थी ये हमें बताना है। तो ये हुई थी अमीर अली की अध्यक्षता में, ठीक है, अमीर अली की अध्यक्षता में हुई थी। कहाँ? लंदन शाखा। और कब हुई थी? 1908 में हुई थी। नेक्स्ट देखेंगे, मुसलमान यदि खुश हैं और संतुष्ट हैं तो भारत में ब्रिटिश शक्ति का महत्व का बचाव होगा, ये किसके द्वारा लिखा गया था? तो ये लिखा गया था डब्ल्यू हंटर के द्वारा, ठीक है। किसके द्वारा लिखा गया था? ये लिखा गया था डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर के द्वारा, ठीक है। स्टेटमेंट्स जो हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं, काफ़ी पूछे जाते हैं एग्जाम्स में। नेक्स्ट, अब जो जिस एक्ट के बारे में मैं आपसे बात करी थी 1909 का जो एक्ट था, इंडियन काउंसिल एक्ट, जिसको मार्ले मिंटो जो आपने सुना होगा। सो इस एक्ट में क्या नई व्यवस्था की गई थी? तो इसमें क्या किया गया था, सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व जो है शुरू किया गया था, जो कि मुसलमानों की मांग थी उस समय। नेक्स्ट देखेंगे, राष्ट्रीय आंदोलन की अवधि में जिस घटना में मतभेद के बीज थे और वह जिसने अंततः देश का विभाजन कराया था, तो वह क्या थी? वो यही थी कि विधानसभा में मुसलमानों के लिए प्रत्येक निर्वाचन क्षेत्रों और स्थानों का आरक्षण। 1912 में जब राजधानी कोलकाता से दिल्ली लाई गई, उस समय भारत का वायसराय कौन था? तो यहाँ से एक चीज़ क्लियर हो जाती है, अगर क्वेश्चन पूछा जाता है कि दिल्ली को जो है राजधानी कब बनाया गया था, तो ये बनाया गया था 1912 में, और उस समय जो वायसराय थे वो लॉर्ड हार्डिंग थे, ठीक है ना। इससे पहले भी सारे वायसराय, सारे गवर्नर जनरल सभी हम बहुत अच्छे से डिस्कस कर चुके हैं। दिल्ली में किसके प्रवेश के अवसर पर बम फेंका गया था? तो जो है लॉर्ड मिंटो के प्रवेश के अवसर पर दिल्ली में बम फेंका गया था। नेक्स्ट हम देखेंगे 1916 में, ठीक है, जो आपको पता होगा लखनऊ अधिवेशन सभी ने सुना होगा, जहाँ पर लखनऊ पैक्ट होता है। 1916 में इंडियन नेशनल कांग्रेस तथा इंडियन मुस्लिम लीग ने एक ही समय अपने अधिवेशन कहाँ आयोजित किए थे? तो ये किए थे लखनऊ में। 1916 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन की अध्यक्षता किसके द्वारा की गई थी? तो ये की गई थी एसी मजुमदार के द्वारा। मैंने पहले भी आपको बताया है कि इंडियन नेशनल कांग्रेस के जितने भी अधिवेशन हैं, ठीक है ना, 1885 में जो है पहला हुआ था, उसके बाद के जितने भी हैं सभी उसमें से जो इम्पोर्टेंट है, जब पहली बार वंदे मातरम गाया गया, जनगण मन गाया गया, पहली भारतीय महिला अध्यक्ष, पहली महिला अध्यक्ष, सारे मैंने आपको बताए हुए हैं जो एग्जाम से पूछे जाते हैं। तो जो इम्पोर्टेंट सेशंस हैं उनके प्रेसिडेंट, उनके अध्यक्ष जो हैं आपको याद होने चाहिए।
कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच प्रसिद्ध लखनऊ समझौते पर हस्ताक्षर कब हुए थे? तो ऑलरेडी हमने बात कर लिया है, 1916 में हुए थे। नेक्स्ट देखें, अतिवादियों एवं उदारवादियों के पुनर्मिलन की प्रक्रिया में प्रमुख शिल्पी कौन थे? तो सही आंसर इसका एनी बेसेंट, ठीक है ना, जो कि सूरत स्प्लिट होता है जिसमें कांग्रेस जो है दो दलों में विभाजित हो जाती है, उसी की बात हो रही है यहाँ पर। जो पुनर्मिलन प्रक्रिया है तो उसमें प्रमुख शिल्पी जो है किसको बोला जाता है? एनी बेसेंट को बोला जाता है, जिन्होंने इंडिया में होम रूल लीग की स्थापना की थी। कांग्रेस ने प्रथम बार मुस्लिम समुदाय के पृथक निर्वाचन प्रणाली किस वर्ष स्वीकारी थी? तो जो लखनऊ पैक्ट था वो इसीलिए ही था कि कांग्रेस ने 1916 के लखनऊ अधिवेशन में जो मुस्लिम समुदाय के पृथक निर्वाचन प्रणाली थी उसको स्वीकार कर लिया था। इंडियन नेशनल कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच मतैक्य का काल निम्न में से कौन सा है? ठीक है, तो उसमें से सही आंसर होने वाला है 1916 से लेकर 1922। निम्नलिखित में से कौन 1916 के लखनऊ के कांग्रेस अधिवेशन के विषय में असत्य है? तो देखिए, हम बात करें, आ, हम ऑलरेडी देख चुके हैं कि जो एसी मजुमदार थे, अंबिका चरण मजुमदार थे, उनके द्वारा 1916 के लखनऊ अधिवेशन की अध्यक्षता की गई थी। तो पहला ही ऑप्शन जो है रॉन्ग हो जाता है। इस अधिवेशन में उदारवादियों और अग्रवादियों के बीच पुनः मेल स्थापित हुआ था, बिल्कुल करेक्ट है। इसका शिल्पी किसको कहा जाता है? एनी बेसेंट को कहा जाता है। महात्मा गांधी पहली बार चंपारण के किसानों की समस्याओं से अवगत कराए गए थे, तो ये भी बिल्कुल करेक्ट है। ठीक है, तो ए जो है वो असत्य है। ठीक है, तो ए होगा करेक्ट ऑप्शन। 1915-16 में दो होम रूल लीग आरंभ की गई थी। ठीक है, किस किस के नेतृत्व में की गई थी? तो ये की गई थी बाल गंगाधर तिलक एवं एनी बेसेंट के नेतृत्व में। ठीक है ना, ये मैंने ऑलरेडी आपको बताया था। प्रथम विश्व युद्ध के दौरान कौन सा आंदोलन भारत में लोकप्रिय हुआ? तो ये कौन सा था? होम रूल आंदोलन। निम्न में से कौन होम रूल आंदोलन से नहीं जुड़ा? देखिए, बाल गंगाधर तिलक, एनी बेसेंट और हम बात करें एस सुब्रमण्यम अय्यर, तीनों ही जो हैं एसोसिएटेड हैं होम रूल लीग से, लेकिन जो सी आर दास हैं वो इससे एसोसिएटेड नहीं है। तो ये जो है करेक्ट ऑप्शन होगा। नेक्स्ट हम देखेंगे होम रूल आंदोलन भारत के स्वतंत्रता संग्राम के नए चरण के आरंभ का जो है द्योतक था, क्योंकि तो हम बात करें जो होम रूल लीग की यहाँ पर बात की जा रही है, इसने देश के सामने स्वशासन की एक ठोस योजना रखी थी। ठीक है, तो ए जो है करेक्ट ऑप्शन होने वाला है। और हम बात करें इनसे जुड़े हुए व्यक्तियों के नाम आपको याद रखने हैं, बाल गंगाधर तिलक, एनी बेसेंट और S Subramaniam Iyer. Next question देखेंगे, तिलक तथा एनी बेसेंट द्वारा बनाए गए होम रूल लीगों को कब एक में मिला दिया गया? ठीक है, पहले अलग थे फिर इनको एक कर दिया गया, कब? 1918 में।
निम्न में से कौन फैबियन आंदोलन का प्रस्तावक था? तो इनमें से कौन थे? तो सही आंसर होने वाला है इसका एनी बेसेंट, जो कि क्या थी? पहली महिला अध्यक्ष थी इंडियन नेशनल कांग्रेस की। दक्षिण अफ्रीका में रहने की अवधि में महात्मा गांधी ने निम्न में से किस पत्रिका का प्रकाशन किया था? तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, काफ़ी पूछा जाता है एग्जाम्स में। तो सही आंसर इसका इंडियन ओपिनियन। जब गांधी जी साउथ अफ्रीका में थे तब उनके द्वारा इंडियन ओपिनियन पत्रिका का प्रकाशन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे फिनिक्स फॉर्म। तो फिनिक्स फॉर्म के बारे में सभी ने सुना होगा, it is situated in the Durban. Mahatma Gandhi समर्थक थे, तो महात्मा गांधी हम बात करें दार्शनिक अराजकतावाद के समर्थक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से गांधी जी के राम राज्य के युगल सिद्धांत कौन थे? तो सत्य और अहिंसा। तो ये तो काफ़ी इजी क्वेश्चन था, पहले भी आपने सुना होगा, ठीक है, अहिंसा परमो धर्म। गांधी जी की दृष्टि में अहिंसा का क्या अर्थ है? तो गांधी जी की दृष्टि में अहिंसा का अर्थ है सत्य की प्राप्ति का रास्ता, ठीक है ना, इसलिए जो सत्य तथा अहिंसा थे वो युगल सिद्धांत कहे जाते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे, गांधी जी सत्याग्रह रणनीति में निम्नलिखित में से किससे सबसे अंतिम स्थान प्राप्त है? तो सही आंसर होने वाला है इसका हड़ताल, ठीक है, सही आंसर क्या होने वाला है? हड़ताल। निम्नलिखित में से किस भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन में जवाहरलाल नेहरू ने, हम बात करें, समाजवाद को भारत की समस्याओं को हल करने की कुंजी बताया था? तो सही आंसर है इसका लखनऊ अधिवेशन, ठीक है। एक बार हम जल्दी से रिवाइज करेंगे जो जो आज हमने क्वेश्चंस में डिस्कस किया है। तो सबसे पहले हमने डिस्कस किया था कि मुस्लिम लीग की स्थापना कहाँ हुई थी। तो मुस्लिम लीग की स्थापना हुई थी ढाका, ठीक है, ढाका बांग्लादेश में। कब हुई थी? 1906 में। प्रथम अध्यक्ष की हमने बात की थी, प्रथम अध्यक्ष जो थे वो कौन थे? आगा खां थे, ठीक है। इसके बाद हम बात करें 1907 में मुस्लिम लीग का वार्षिक अधिवेशन जो हुआ था वो कहाँ हुआ था? तो वो भी आपको याद रखना है, कराची में हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट हम देखें कि 1906 में जब मिंटो जो थे, लॉर्ड मिंटो से जो मुसलमान मिले शिमला में, उन्होंने क्या प्रार्थना की थी? तो उन्होंने प्रार्थना की थी कि मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचक वर्ग की जो है स्थापना की जाए। इसके बाद हम बात करें लंदन में जो है भारतीय मुस्लिम लीग की एक शाखा की स्थापना की गई सन 1908 में। किसकी अध्यक्षता में ये की गई थी? तो ये की गई थी अमीर अली की अध्यक्षता में, ठीक है। और नेक्स्ट हम बात करें 1909 में जो इंडियन काउंसिल एक्ट आता है उसमें क्या, किस बारे में बात की जाती है? उसमें बात की जाती है सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व की, ठीक है, जो कि मुसलमानों की मांग थी।
फिर हम बात करें कि जब राजधानी को कोलकाता से दिल्ली ट्रांसफ़र किया गया, ठीक है, 1912 में, तो उस समय वाइसराय कौन था? सो कौन थे? लॉर्ड हार्डिंग्स थे, ठीक है। और हम बात कर लें कि 1916 का जो जब लखनऊ पैक्ट साइन होता है तो इंडियन नेशनल कांग्रेस का जो लखनऊ अधिवेशन है उसकी अध्यक्षता किसके द्वारा की जाती है? तो ये की जाती है एसी मजुमदार के द्वारा। सो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स थे जो आज की वीडियो में हमने डिस्कस किए हैं। आई होप वीडियो आपको पसंद आया हो। प्लीज़ इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ जिस किसी ने भी, भी अभी तक अनअकैडमी का एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं किया है, जल्दी से आप उसको डाउनलोड कर लीजिए, ठीक है, और अपने आप को एनरोल कीजिए। साथ ही साथ onlinestudypoint का जो मोबाइल एप्लीकेशन है आप उसको भी डाउनलोड कर सकते हैं अपनी प्रिपरेशन को बूस्ट करने के लिए, जहां पर आपको डेली के सारे पीडीएफ्स मिल जाएंगे, सारे ही वीडियोस के क्विजेज़ मिल जाएंगे, सारी वीडियो का एक रिविजनल ऑडियो भी आपको मिल जाएगा, साथ ही साथ ओएसपी नोट्स भी आपको वहां पर मिल जाएंगे। तो जिस किसी ने भी अभी तक हमारा मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं किया है, आप जा कर के डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा जितनी भी फ्री पीडीएफ्स हैं, पीडीएफ्स की हम बात करें तो जनवरी से लेकर के अक्टूबर तक की वन लाइनर्स की जो पीडीएफ है वो भी अवेलेबल है। इसके अलावा डिस्क्रिप्टिव पीडीएफ जनवरी से लेकर अक्टूबर तक की, साथ ही साथ October Month की सेपरेट पीडीएफ है। इसके अलावा Maths के Handwritten Notes हैं, सो जिस किसी ने भी अभी तक परचेस नहीं की हैं आप जाकर के उनको परचेस कर सकते हैं। Thank you.